प्रेंड्स मैं स्वागत करता हूं आपका किंग इंग किचिन में दोस्तों अभी जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो सुनके आप बहुत ही चौक जाएंगे तो आप मैं आपको दिखाने जा रहा हूं एक पिज़ा की रेट बीं30 यहां आपने बिल्कुल सар मइड़ ज़ुन слड़ क्यों है दो अपको बिल्कुला रहान होने के जरुद की नहीं है तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं पीजा फोर बेट लावर तो ये स्पेशल पीजा बनाने के लिए हमें चाहिए कॉलिफ्लावर इसे अच्छी तरह ग्रीट कर लेना है और फिर इसे हम एक सफेद कपड़े में डाल के इसे अच्छी तरह स्क्वीज कर लेंगे हम इसलिए स्क्वीज कर रहे हैं ताकि इसका जो मॉल्स्चर है वाटर कंटेंट है वो पुरी तरह निकल जाए फिर हम उसे डालेंगे एक पैन में फिर इसमें आइड करेंगे इस्टालियन सीजनिंग बेसल लीव्स गार्लिक पाउडर आइड ड्राइ औरी गयन हुआ है फिर हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे फिर हम डालेंगे थ्वड़ा तो नमक और इसे अरांड थ्री मिनिट तक से जम धीमी आज भी सॉटे कर लेंगे यह इसलिए कर रहे ताकि इसमें जितना भी बचा हुआ मॉस्चर है वो भी निकल जाए और यह बिल्कुल ड्राइ हो जाए फिर हम इसमें डालेंगे एक एग और थोड़ी से चीज मैं यहां मॉध्रियला चीज यूज कर रहा हूं आप कोई भी चीज यूज कर सकते हैं तो चीज और एक हम इसलिए डाल रहे है क्यूंकि यह क्रस्ट को अच्छा से बाइट करके रखेगा फिर अब लेंगे एक पीजा ट्रे यूपर हम रखेंगे एक बेकिंग पेपर उसे हम अच्छी तरह ग्रीस कर लेंगे पिर उसको पर हम डाल लेंगे कॉलिफ्लावर और एक स्पून की मदद से इसे हम अच्छी तरह स्प्रेड कर लेंगे और इसे एक अच्छा सा पिजा का शेप दे देंगे के बाद हमें इसे ओन में बेक कर लेना है अराउंड 175 डिग्री सेल्सियस में अब बीस मिनिट तक तो यह जी हमारा क्रस्ट तैयार हो गया है में डालेंगे पीजा सॉस पीजा सॉस की तेस्पी आप उपर देगी आई बटन फे क्लिप कर सकते हैं और आप सीख सकते हैं कि आप घर में कैसे बहुत ही टेस्टी पीजा सॉस बना सकते हैं अब में अड़ करूंगा इसमें टॉपिंग्स तुम्हें यहां डिफरेंट कलर्स बेल पेपर्स यूज कर रहा हूं तक ग्रीन येलो रेंड आप चाहे तो अपने चॉइस के विजी या नॉन वेज भी इसमें डाल सकते हैं और यह ज्यादा नूट्रिशन बना सकते हैं इस अपिर मैं डाट करोंगा यहां पर टॉमयटोस मेन यहां सट राइट टॉमयटोस य्वार्स यूज किया है आप चाहिए तो नार्मलल टॉमयटोस भी यूज कर सकते हैं इस प्र मैं करोंगा पनीर क्या पigator कर लिये हैं ई फिर में डालूँगा डाइस्ट अनियन और फिर लास्ट में आड़ करूँगा चीज आप यूजिंग मजरेला चीज येर अफिर इससे में 200 डिग्री सेल्सियस में जस्में तक इससे फिर से ओवर में बेक कर लोगा फाइनली थोड़ा पीज़ा सीजनिंग आड़ करेंगे और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स बस दोस्तों हमारा स्पेशल पीज़ा फॉर वेट लॉस तैयार हो गया है आप इसे जरूर बना के ट्राइक कीजिएगा और मेरे कमेंट बोक्स पर जरूर बताइएगा कि आपको यह कैसा लागा और अगर आप यह वीडियो पहले बार देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्स्क्राइब करना बद भूलिएगा और वीडियो के देखने के बाद इसे लाइक भी कीजिएगा थैंक यू यू तो यू जो तो लूएगजी वेत वितょHola आपं सेफिट व होणिए वह भी क्या है ट्रूर आप्रूलिए वार्साफ इन ध।בחेंगा ठीटलिए कुमास The uniqueness of the program is that you make permanent lifestyle changes in the way you cook, the way you live, and so you never gain back the weight that you have lost. So, without wasting any time, quickly join the group and get your free diet analysis done. Thank you.